आज बनाते हैं हम लोग बिरयानी pulao राइस का एक बहुत अच्छा सा वेरिएशन। बहुत सिंपल है, बहुत बढ़िया सा है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। kaju pulao आज हम लोग बना रहे हैं। काजू राइस भी आप लोग इसको कह सकते हो। एकदम झटपट वाली रेसिपी है, लेकिन बहुत शानदार बनती है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ये कैसी चीज़ चाहिए वो देख लेते हैं। एक कप मैंने यहाँ पे बासमती चावल लिया है, लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस कोई भी ले ले। मैंने टिल्डा ब्रांड का लिया है, जस्ट आपको बता रहा हूँ, कोई प्रमोशन नहीं है। इसके लिए मैंने यहाँ पे लगभग पच्चीस तीस काजू लिए हैं। अभी आपको जितने चाहिए उतने ले ले आप लोग। नमक स्वाद के हिसाब से लिया है। गरम मसाले का पाउडर आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है क्योंकि ये घर का है। एक छोटा चम्मच हमें अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए होगा। गुलाब वाटर मैंने लिया है एक छोटा चम्मच, ये ज़रूरी है, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा, या फिर केवड़ा वाटर भी डाल सकते हो। तेज़ पत्ते लिए दो से तीन, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा है, एक चक्री फूल है, एक बड़ी इलायची है, दो लौंग है, तीन चार हरी इलायचियाँ है, एक चम्मच जीरा है, तीन चार हरी मिर्चें है, इसको तोड़ लिया है और आधा प्याज हमने चॉप करके लिया है, या फिर एक छोटा सा प्याज भी डाल सकते हो। बस इतनी ही चीज़ें चाहिए। सबसे पहले चावल में डालेंगे हम लोग पानी और चावल को अच्छे से धोना है। कम से कम तीन से चार बार आप लोग चावल को अच्छे से धोइएगा क्योंकि इसके ऊपर पाउडर होती है और इसका स्टार्च होता है वो निकल जाएगा। और उसके बाद इस पर खूब सारा पानी डाल के इसको कम से कम हाफ आवर आपने ज़रूर भिगोना है और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इसको तीन घंटे भिगो सकते हो। यहाँ पे कढ़ाई में हमने दो चम्मच घी डाल देना है और घी में ही तड़का लगेगा, फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। इसमें सारे खड़े मसाले हमने डाल दिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी। और खड़े मसालों को जलाना नहीं है, बस जीरा थोड़ा सा तड़कना शुरू हो जाए तो आप लोग तुरंत इसमें दूसरी चीज़ें डालनी है। देखिए जीरा तड़कना शुरू हो गया तो इसमें हम लोग प्याज डाल देंगे। तो ये मैंने आधी प्याज लंबी लंबी चॉप करके ली है, वो डाल देंगे। और हमने किसी भी चीज़ को ज़्यादा ज़्यादा नहीं पकाना है, एकदम भूनना नहीं है। प्याज को हल्का सा गुलाबी कर लेना है बस, गोल्डन ब्राउन वगैरह नहीं करना है। प्याज बस हल्का सा गुलाबी हो जाए तो इसमें हरी मिर्च डाल दी हमने। हरी मिर्चों का फ्लेवर मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैंने डाला है। और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया और इसको अभी हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए। इसके बाद हम लोग इसमें नमक डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला पिसा हुआ मैंने डाला है क्योंकि मुझे पसंद है। आपको एकदम वाइट वाले राइस चाहिए तो आप लोग गरम मसाला नहीं डालिएगा इसमें। इसके बाद इसमें काजू डाल के अब हमने इसको हाई फ्लेम पे ही दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भुनना है ताकि काजू भी अच्छे से भुने जाए। इसके बाद हरा धनिया थोड़ा सा एक चम्मच के साथ हरा धनिया डाल दिया इसमें चॉप करके हमने। हरा धनिया डाल के इसको आधा एक मिनट हम लोग भून लेंगे। इसके बाद जो हमारे चावल थे उसका एक्स्ट्रा पानी फेंक के आप लोग चावल डाल दीजिएगा और बहुत हल्के हाथों से आपने चावल को अच्छे से मिक्स करना है। इस घी में हमने चावल को भुनना है। सारे मसाले की और घी की कोटिंग चावल में आनी चाहिए। तीन चार मिनट भूनिएगा हाई फ्लेम पे इसको। इसके बाद एक कप चावल हमने लिया था तो उसमें डेढ़ कप नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी डालना है। ये मेजरमेंट्स बिल्कुल परफेक्ट है। एक चम्मच गुलाब वाटर मैंने डाल दिया, आप लोग केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हो। एक से दो बूंद केवड़ा वाटर ले रहे हो तो एक चम्मच डालिएगा, और अगर गुलाब एसेंस ले रहे हो तो एक से दो चम्मच डालिएगा। अब इसके बाद जो खड़े मसाले थे वो मैंने निकाल दिए और इसको हाई फ्लेम पे ऐसे ही पका लिया। देखिए चावल का काफ़ी सारा पानी छूट चुका है। अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स दे दे और उसके बाद इसको ढक के बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने आठ से दस मिनट के लिए पकाना है। मैं हरा धनिया डाल के इसको ढक के पकने के लिए छोड़ दूँगा।
और आठ दस मिनट कम्प्लीटली चावल पकने तक का हमने पकाना है, जब तक चावल इस प्रकार से खड़े नहीं हो जाते। आप देख सकते हो चावल खड़े हो चुके हैं अपने आप ही। तो बस इसको एक बार और मिक्स करेंगे और अब आपने इसको फिर से ढक के 10-15 मिनट के लिए रेस्टिंग टाइम देना है गैस बंद करके। जब चावल पूरी तरीके से पक जाए तो इसको अच्छे से एक बार फ्लफ करके मिक्स करके ढक के 10 से 15 मिनट कम से कम आपने ज़रूर रखना है। 20 मिनट रखा तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स आएंगे। और बस 10-15 मिनट के बाद हम लोग इसको सर्व करेंगे। एकदम बढ़िया से सॉफ्ट राइस बनेंगे, बट एकदम खिले खिले बनेंगे। राइस की क्वालिटी आप लोग देख सकते हो, एक एक दाना बिल्कुल अलग अलग दिख रहा है। इसको गार्निश करेंगे तली हुई प्याज के साथ। और इस काजू राइस को आप लोग किसी भी ग्रेवी के साथ, शाही ग्रेवी के साथ सर्व कीजिएगा या फिर सिंपल दाल के साथ भी आप लोग इसको खा सकते हो। मैं आपको बता रहा हूँ ना, बहुत मस्त बनते हैं, तो ज़रूर ट्राई करना। काजू राइस या kaju pulao या काजू की बिरयानी बहुत सिंपल और झटपट वाली बहुत अच्छी बनती है। आप भी मुझे बताइएगा आपके काजू राइस कैसे बने। फिर मिलेंगे ऐसे एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।